तो अगस्त जो है यहाँ पे एंड हो गया है और सितंबर यहाँ पे स्टार्ट होने वाला है। और सितंबर में कौन सी cryptocurrencies ग्रो कर सकती हैं, कौन सी cryptocurrencies पंप कर सकती हैं, आज कुछ ऐसी ही cryptocurrencies के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि सितंबर में क्या-क्या इनकी फ्यूचर रह सकती है और कितना पंप कर सकती है और कौन-कौन सी वो cryptocurrency है जो सितंबर के लिए पंप कर सकती है। तो फोन की स्क्रीन पे चलेंगे और मैं आपको सभी cryptocurrency के बारे में बताऊंगा कि जो सितंबर के महीने में पंप कर सकती हैं। तो चलते हैं एक बार फोन की स्क्रीन पे और समझ लेते हैं कौन-कौन सी वो cryptocurrency हैं।
कुछ ऐसी cryptocurrency के बारे में बात करेंगे कि जो सितंबर का महीना अब शुरू होने वाला है, सितंबर में ग्रो हो सकती हैं, सितंबर में जो अच्छे लेवल है वो दिखा सकती हैं। अभी तक ज़्यादा कोई ब्रेकआउट इन cryptocurrencies में नहीं हुआ है, तो आज उन्हीं की बात करेंगे। कुछ सितंबर के लिए रिकमेंडेशंस हैं। उससे पहले cryptocurrency मार्केट यहाँ पे रिकवर होता हुआ, बिटकॉइन में भी थोड़ा सा हल्का सा अप है, इथेरियम में सेवन परसेंट का अप है, ठीक है। तो कुछ को छोड़ के बाकी सब यहाँ पे आपको ग्रीनरी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो हम चलते हैं, जो पहला कॉइन है सितंबर के लिए वो है पॉलीगन मैटिक। पॉलीगन मैटिक के बारे में आपने सुना होगा। ये रहा पॉलीगन मैटिक, रैंक इसकी 19 है और अभी जो करंट प्राइस हम इसका देखें तो 1.4 डॉलर है और अभी जो करंट प्राइस पंप देखें तो 1.88% का ऊपर चल रहा है। पाँच लाख लोगों ने इसको ऑलरेडी ऐड किया हुआ है। रैंक 19 हो गई है, 17 रैंक थी, ठीक है, 17 से 19 हो गई है। और मैं इसको इसलिए कंसीडर कर रहा हूँ, इसलिए सब पे टॉप पे रखा है मैंने इसको, क्योंकि इसका जो प्रोजेक्ट है हम्स हम्स नेटवर्क भी इसमें आया है और उसके कारण मुझे ऐसा लगता है अभी तक इतना बड़ा ब्रेकआउट नहीं दिखा। मई में अपने हा, मतलब हाईएस्ट पे गया था matic coin, उसके बाद इतना बढ़िया परफॉर्मेंस अभी तक नहीं दिखा है। तो मुझे सितंबर में ऐसा लगता है कि ये ये कॉइन अच्छा मतलब पंप कर सकता है। तो पहले नंबर पे हमने रखा है matic coin को। दूसरे नंबर के कॉइन की अगर बात करें तो वो है xrp coin रिपल, जिसको आप रिपल भी कहते हो। और एक्सआरपी भी अभी तक इतना पंप नहीं हुआ, इतना बढ़िया ब्रेकआउट नहीं देखने को मिला है। और एक्सआरपी का जो प्राइस है यहाँ पे 1.14 का है और 1.88% अभी ऊपर चल रहा है करंट। 11 लाख लोगों ने ऐड किया हुआ है। रैंक इसकी है 6, टॉप 10 cryptocurrencies में ही आता है। और सितंबर का महीना मुझे लगता है अगर कोई रिकॉर्ड तोड़ेगा तो xrp coin है, क्योंकि अभी जो प्राइस है अस्सी बयासी रुपये है, तिरासी रुपये है। और मुझे इसका ऑल टाइम हाई जो है 133, 134, मतलब मतलब काफ़ी टाइम से इससे ऊपर नहीं गया है। और मुझे लगता है अब ये अपना नया ऑल टाइम हाई सेट करेगा इस महीने। तो सेकंड नंबर पे xrp coin के बढ़ने की उम्मीद है सितंबर के महीने में।
थर्ड नंबर की अगर बात करें तो थर्ड नंबर पे हमें vechain लगता है। vechain का जो प्राइस है अभी 0.123 मतलब 9-10 रुपये ऐसे ही ट्रेड कर रहा है काफ़ी टाइम से। और vechain का प्राइस मैं यहाँ पे एक्सपेक्ट करता हूँ कि अच्छे पंप ये मतलब सितंबर के महीने में अच्छा ब्रेकआउट दिखा सकता है। अभी तक कोई ज़्यादा ब्रेकआउट देखने को नहीं मिला है। और vechain सिर्फ अभी मतलब 0.122 जैसे कि आप प्राइस देख रहे हो, तो 50-70 जो वन डॉलर का लेवल है उसके ऊपर जाने की उम्मीद मुझे ऐसा लगता है कि vechain की है। तो रैंक इसकी 22 है और 6 लाख लोगों ने इसको ऐड किया है और ये करंट सिनेरियो है। तो vechain थर्ड नंबर पे है सितंबर के लिए। फोर्थ नंबर पे जो कॉइन रखा है उसका नाम है होलो, होलो नेटवर्क हॉट कॉइन, ठीक है। होलो के बारे में आपको ज़्यादा नहीं पता होगा, आपने सुना भी होगा, लेकिन इसका जो प्राइस है पंप हुआ था, ठीक है, इतना पंप नहीं हुआ। और सितंबर के महीने में मुझे ये लगता है कि अच्छी ग्रोथ दिखाएगा इस कॉइन में, अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। और इसका प्राइस जो है 0.01088, तो अभी मतलब कम है बहुत, ठीक है। और यहाँ पे 2 लाख लोगों ने ऑलरेडी इसको ऐड किया है, 2% का भी अप चल रहा है, रैंक 65 है। और यहाँ पे जितने भी मैं ये कॉइन बता रहा हूँ इनमें ज़्यादा ब्रेकआउट्स देखने को नहीं मिले हैं। फोर्थ नंबर पे जो हमने रखा है इसी को हॉट कॉइन को रखा है और होलो नेटवर्क, और इन सब कॉइन्स की ग्रोथ मुझे लगता है सितंबर में अच्छी देखने को मिलेगी। फाइव नंबर पे रखा है हमने आई ओ टी एक्स कॉइन को। आई ओ टी एक्स कॉइन इतना पंप नहीं हुआ, ठीक है, पंप हुआ था लेकिन इतना पंप नहीं हुआ है। और यहाँ पे जो इसका प्राइस आप देख सकते हो, ये इसका प्राइस भी काफ़ी कम है अभी, मतलब वन डॉलर से तो काफ़ी कम है। और zero point zero seven four eight पे ये ट्रेड कर रहा है इस टाइम पे। 2.4% का आप देखने को मिल रहा है, तकरीबन 1.5 लाख लोगों ने ऐड किया हुआ है। रैंक इसकी 114 है। तो फिफ्थ नंबर पे ऐसा हमें लगता है कि आई ओ टी एक्स कॉइन के जो प्रोजेक्ट्स हैं उसको देख के ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में सितंबर का महीना आई ओ टी एक्स के लिए भी अच्छा हो सकता है, ठीक है। तो ये थे कुछ 5 कॉइन्स। और एक कॉइन एक्स्ट्रा और बताना चाहूँगा जो मैं मुझे लगता है पर्सनली कि सितंबर में ग्रो हो सकता है, तो उसकी भी बात कर लेते हैं। और वो टोकन है, वो कॉइन है utrust coin. Utrust coin भी आपकी रैंक आप देख सकते हो, इसकी रैंक 190 है, 190 पे रैंक करता है। इक्यावन हज़ार लोगों ने सिर्फ ऐड किया है। परसेंट यहाँ पे हल्का सा डाउन है और प्राइस इसका भी वन डॉलर से काफ़ी कम है, 0.4574। और ये एक्स्ट्रा कॉइन मैंने आपको बताया कि ये जो मैंने जितने भी कॉइन्स बताए हैं प्राइस अभी बेहद कम है, चाहे मैटिक हो, मैटिक का 120 तक गया था लेकिन अभी फिर 100 के आसपास है, 100, 101, 102। तो ये कॉइन सितंबर में इनमें अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। बाकी जो चीज़ें सितंबर में होंगी और जो इन कॉइन्स को लेकर अपडेट होगी वो भी हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। तो आज हमने बात की सितंबर में ग्रो होने वाले कुछ कॉइन्स की, आ, मतलब प्रेडिक्शन की कि ये कॉइन्स में इतना ज़्यादा ब्रेकआउट देखने को नहीं मिला है, तो सितंबर में ये कॉइन्स अच्छी ग्रोथ कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में टॉप 5 कॉइन्स और एक एक्स्ट्रा कॉइन्स सितंबर के लिए। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को आप लाइक शेयर ज़रूर कर देना और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर लेना।